बिना किसी फालतू मेहनत के बहुत ही आसानी से तावे के बर्तन को चमकाने का ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अक्सर हम लोग जब घर में तावे के बर्तनों को साफ़ करते हैं तो कुछ समय बाद ही ये काले दोबारा हो जाते हैं, लेकिन अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी। काफ़ी लंबे समय तक ये बर्तन दोबारा काले नहीं होंगे। तो आपको करना क्या होगा, आपको सबसे पहले लेना होगा गेहूँ का आटा, जिससे हम घर में चपाती बनाते हैं ना, वही गेहूँ का आटा आपको ले लेना है, ठीक है। और अब आप इसमें एक ख़ास चीज़ डालेंगे और वो है नमक। तो यहाँ पर गेहूँ के आटे में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। और अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच बेकिंग सोडा, यानी कि मीठा सोडा, जिसे खाने वाला सोडा बोलते हैं ना, वही। ये भी आपको आधा चम्मच ही डाल देना है। और अब आप क्या करेंगे, इसमें डालेंगे विनेगर, यानी कि सिरका। तो इसमें हम डाल देते हैं लगभग टू टेबल स्पून ये विनेगर। तो पहले आपको थोड़ा विनेगर डालना है और इसे डालते ही देखिए काफ़ी सारे झाग बन रहे हैं। तो पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे और अब जो हमारे पास विनेगर बचा है ना, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। हमारे पूजा घर में बहुत सारे बर्तन तावे और पीतल के ही हम इस्तेमाल करते हैं, तो उन्हें आप बहुत ही आसानी से इस तरीके से चमका सकते हैं। तो विनेगर डालने के बाद मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब जैसे कि दीपावली का त्यौहार आ रहा है, दीपावली पर हम सभी बर्तनों को बहुत ही अच्छे से चमकाते हैं। तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने घर के पूजा के तावे, पीतल के सभी बर्तनों को चमका सकते हैं। तो ये पेस्ट तैयार हो गया है। अब आपको बर्तन कैसे चमकाने हैं वो बताती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये मैंने लिया है एक गंगा सागर और आपके सामने आप देख रहे हैं कि ये काफ़ी गंदा है, काला काला सा है, ठीक है। इसे साफ़ करने के लिए हम ये पेस्ट इसके ऊपर लगाएंगे, बहुत अच्छे से लगाएंगे, हल्का हल्का रगड़ते हुए आपको इसे लगाना है। पूरे बर्तन पर अच्छी तरीके से इसे लगा देंगे। तो आगे पीछे अंदर की तरफ पूरे में इसे अच्छे से लगा दें और उसके बाद आप इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए, ठीक है। रगड़ते हुए आपको इसे लगा देना है और 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है एक स्क्रबर और एक स्क्रबर की हेल्प से इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही आसानी से ये क्लीन हो जाएगा। बस थोड़ा-थोड़ा ये इस तरीके से पेस्ट लेते जाएं और इसे रगड़ते जाएं। ये देखिए हमारा जो गंगा सागर है कितना गंदा था और कितने अच्छे से चमक चुका है। तो इसी तरीके से आप पीतल के बर्तनों को भी साफ़ कर सकते हैं। ये ट्रिक बहुत ही अच्छी है, आपको मार्केट के महंगे क्लीनर लाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, घर में आसानी से इसी तरीके से अपने बर्तनों को आप साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये साफ़ हो चुका है। अब मैं इसे पानी से धोकर आपको दिखाती हूँ। जब आप इस ट्रिक से अपने ये तावे और पीतल के बर्तनों को साफ़ करेंगे तो ये दोबारा बहुत जल्दी काले नहीं पड़ेंगे। देखिए कितना ज़्यादा ये चमक चुका है, है ना काम की ट्रिक। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें।